हेलो प्रेंट्स मैं हों रिज्वान गुट्ता और आप देखरें हैं योट्विट चनल अउधिक दिए तो आज हम बात करने वाले हैं इंप्लिमेंट्स इंटरफेस में जैसे कि हम prix लो टेयरल से मी बात की थी कि इंट्रीमंट्पीमेंट्स इंट्र्फbareज करूपैश को इने को आपके सेस्ट में अपया होता है वी इने इनप्रेश को पैककिमें इने दर ट्रे бы मता है क्धि ढला क्या इने मनें पहला जाते हैं कि Interface को Class में Inherit करने के दिए Implements Keyword का यूज होता है Implements है क्या ये सारी चीज़े आज हम इस Tutorial में विस्तार से होती है तो चलिए हम सबसे पहले राते है Implements क्या होता है तो ये जो Keyword है Implements तो इस Keyword का Means क्या है इस Keyword को हम कहां भी यूज करते हैं तो इसके लिए हमको क्या दानना होगा कि ये जो Class होती है वैसे कि हमने इस Interface बनाया हमने Interface का Syntex मिछले Tutorial में देखा है यदि आपने नहीं देखा है तो प्लीज उस Video को देखिए आपको समझ में आएगा कि Interface क्या होता है फिर Extrance Interface यानि Super Interface को उसके सब यानि Child Interface में कैसे इंहरेट करते हैं उसके variables, methods को अब Implement अब Implement यानि कि हम Interface को Interface को Class में कैसे इंहरेट कर सकते हैं तो जब हम Implements Interface को Implement करना चाहते हैं किसी Class में तब हमें Implements Keyword का युजिव करना परता है एक मित्ति कांते हैं ! तो हम सबसे पहले क्या बनाते हैं Мित्त एक इन्टरफेस बनाते है इन्टरफेस बनाने को दिए को इन्टर те के स्तित् духов इ juicy के मैंने क्लास इन्टरफेस बना देुं इस ख्लास काला से इवन को we band टिक, और यह हमने approach करती है, ठिक, यह क्या होड़ा मेरा एक interface, अब इस interface को जब हम class में inherit करना चाहते हैं, यह सारी चुम्जे इसकी जो हैं, तो हम जब class में inherit करें, तो कैसे करता कोईं, ठिक, तो यह सारी चीजे हम देखे हमें, तो समसे पहले हम इसके बाद क्या करते हैं, इस इसके बाद हम class बनाएंगे तिक तो फो ले ले class बनादी class बनादी दिना तिक अब हम इस interface को इस interface को क्या करना जाती है कि class में extend करना जाहते है जब हम class में extend करना जाते हैं इंहेरिट करना चाहते है मतलब तो उस वहां भी हमको क्या की बाद हुआ है impl именно a तो implements लिखतेने वसे यहीं in25 driven variables और methods जो Johnson समय ने दिए हैं उसे yooge कर सकते हैं यह पाप गाओ अज़ अर यह क्या होगा आइ — पैप गंड़ने पाँ भी में हमें लोगे बदील है, पीछल अनुस आप बढ़ने गार्ण करते हैं, तो आप बिछले वीडियो को जरूर देख लिए ताकि आपको समझ में आ जाए कि क्लास बनाते हैं, थेक तो यहां पे को दिखाएंगे लिए भी फिर सो और दो प्रत अप, तो हम आपको दिखा देते हैं, जैसे हमें सो किया, सो मेथट किया रहा है, अब सो को हमें यहां दिल दिया, इन्टो, यक्स, और इन्ट बाइफ, ठीक, अब इसका जब हम मैसेज देंगे, ठीक, कैसे मैसेज दे देते हैं, इसमें, यह A और B, यह A जुकर X की value, और B जुकर Y की value, ठीक, तो हमने इसके variable से भी use कर दिये, और method से भी use कर दिये, और से हमें growth करते हैं, तो यह क्या हो जाता है, जोस्तों, कि जब हम interface को किसी class में, जब किसी interface को class में, implement, यानि, inherit करना जाते हैं, इस interface के methods, variables, यह सारी चीज़े, access करना जाते हैं किसी class में, तो हमको implements, इंटर, का keyword का यह जच करना पड़ता है, और यह keyword ही, इसके variables, और methods को inherit करने की अनुमती देता है, और नहीं तो हम नहीं ही कर सकते हैं, ते, और यह by default आपनी करते हैं, हम आपको बताएंगे कि visual की control क्या होता है, तो कि हम आपको अगले tutorial में बताएंगे, और इस तरह भी tutorials आप देखते ही, ताकि आपको java पढ़ने में बहुत ही आसानी हो जाए, और यदि आपने अभी तक हमारे videos को like नहीं किया है, तो like कर लीजिए, share जरूर करिए दोस्तों पिसाथ ताकि उनको भी जावाब अगर पढ़ते हैं तो उनको सरलता मिले, टिक, दोस्तों, comment में अगर आपको कोई भी doubt हो, तो आप comment में हमको तूँच सकते हैं कि इसका क्या होगा, इसकी tutorials बताएंगे, अगर जो चीजे समझ में नहीं आ रही तो आप पेचिशाक मूच स सकते हैं हमसे comment में, टिक, और उसके बारे में tutorials बना दूगा, वीडियो बना दूगा, क्या आप देख सकते हैं, आपको profit होगी उससे, और यदि आपने भी तक हमारे चनल को subscribe में किया है, तो subscribe जरूर करिए, ताकि आपको इस तरह की videos की notifications मिलते रहें, और आपको हमारा support भी करना रहें, thank you, मिलते हैं आपको अगले videos की साथ, तब तक के लिए, bye